यहां जाते हैं, यह रास्ता आपके घर के तब नहीं जाता है और वो गाड़ी, अब भी तो यही थी, जिसमें आपके रिश्दार बैठे वे थे, कहा है वो अब कुछ कहते क्यों नहीं है, आप कहींगे ना, चुप क्यों है अरे भाई, यह कौन से रस्ता से जा रहे हैं, और हमारे पीचे वो गाड़ी थी, वो का आँगी पागल है यह है, और यह चाहारओ से कहा है और ऑड़ी मत चला ना, बोली मत चलाना में इस वाज़ा नाजब करके वो गुलाब जामुन रसीले मदश आ गया यार बहुत दिनों मैं ऐसे गुलाब जाम ने कायते हूंए बाइगॉड बटके गाया वाब है वाज बच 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 सांगे बच वाज यू तेरा घर तो आगे है ना यार पता है मुझे, लेकिन तो गर तक यू आ रहा है शोड़ने को, मैं चलते जाओंगा, जरा वाक भी हो जाएगा, खाना भी अजम हो जाएगा, इस ताइम वाक, एक मिनाट, बॉस, कोई गर्फ्रेंड का चक्कर तो निये था, साडूंके, गर्फ्रेंड का चकर तो तेरा ह घुरू धिया प्रमाराज, अर्संन, अपनी घर जाना, आपने गर जाना, और क्या, शड़ो फिर, मिलते हैं, बाई, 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 हराम सुछली जाएगा, हाँ देड़ बच्चुका है रापका बचाओ! बचाओ! इनिमादस करो! बचाओ! बचाओ, पुझे मजे बचालेजी, पुलिखे इनके नोडरे बचालेजी, लोग बचालेजी तरह मादस कर दो लेजी वहीं पर उख जाओ! एक कदब भी आगे बढ़ा है ना तो नतीजा खता पुगा है है हमारे रास्ते में टांग मतड़ा चुप चाप यहां से निकल का भाग जब तुम जैसे लोगों के मामले में टांग अड़ा नाही मेरा काम है समझे यह हमारे लभड़े महतर तो चप चाप इस फटकी को हमारे अवाले करते हैं निकले यहां से अच्छा नहीं हो रहते लिए तुम लोग ऐसे नहीं मानों के अभागो अभागो बात भागो आपके पास गल पॉलिस पर काम करते हैं क्या मैं A.C.B. प्रदिमन, C.I.D. से, गवरामत, क्या नाम है तुम्हारा? मेरा ना जैस्मीन, सर्थ, प्लीज सर मुझे घर, मेरा घर पहुँचने बहुत जरूरी है सर्थ, मुझे घर पहुचा दीजे, सर्थ, प्लीज मैं तुम्हे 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 खर पहुचा दूँगा मैं क्यों, सर्थ जस्मीन, जली यह बताओ, तुम्हे तुम्हे इतनी राद गई क्या तर रही थी? क्या हो, और वो लो कौन है, जो तुम्हारा पीछा कर रहे थे? बता नहीं, सर्, मैं तो रास्ता भटक गई थी, अच्छानक से यह घुंटे पीछे पढ़ गया, मेरे जान के दुश्मन बन गए जस्मीन, वैसे तो तुम्हे देखकर लगता है कि तुम्हारी नही नही शादी हुई है, क्यों? जी, सर् तुम अक्यले इतनी रात के यह कहा जा रहे थी? तुम्हारे पती कहा है? पती? सर्, वो तो शेहर से बाहर है, सर् बाहर कहें? तो लाव उनका फोन नंबर दो मुझे, मैं उने फोन करता हूँ सर, लंबर मुझे याद नही है, सर, उनका क्या कहा? अपने पती का फोन नंबर याद नहीं तुम्हें? यह कैसे हो सकता है? सर्, ओ, आगे से आप प्लीज दाएं तरफ ले लीजे यहाँ पर है? यहाँ सर् वहाँ रहती हो तुम? यह भी कॉलनी में? सर्, आप एकाम कीचे, आप यहाँ पर गाड़ी रोख दीचे, सर्, मैं चली जाओगी यहाँ जाओगी यहाँ एक मिनेट अरी अखिली कहा जाओगी, मैं आता हूँ तुम्हें चोड़ने के लिए कहा रहती हो बताव यह सामने जो गेट है नहीं सर्, वहाँ अंदर जाते ही, सामने जो सफेद कलर का घर है सर्, मैं भी पर रहती हूँ जा वहाँ पर चलो, मैं तुम्ही छोड़ाता हूँ नहीं नहीं सर्, मैं चली जाओगी आप बगार में तकलीफ उठा रहें सर् यह नहीं नहीं, यह तो मेरा फर्ज है, इतनी राध गेग, तुम्हें मैं अकली नहीं चोड़ साथ चलो, मैं तुम्हारे कर चोड़ाता हूँ तुम्हें नहीं नहीं सर्, अब त्रीस तकलीफ मत उठाइए सर्, वैसे भी अब गुंड़े मेरे पीछे नहीं पड़े हैं सर्, वह मेरे पीछा नहीं कर रहे, मैं चली जाओंगे सर् ठीक है, तुझ जाओ, लेकिन सुनो, जब भी कुछ ज़रूरत पड़े, मुझे फोन करना, CID Bureau में जी, सर्, सर्, वैसे मेरी जान बचाने के लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया, सर् बुटनाइट समझ बिन्यात है, चक्कर क्या इस लड़की का? यह जस्मिन कुछ तो छुपा रही है मुझसे चलके देखना पड़ेगा उस सपेद घर में संनी तो करनी पड़ेगी कोन आया होगा इतने रात को? देखो तो, कोन है? कोन है? और यह कोई वक्त है किसी के गर के गंटी बचाने का? देखिए, मैं ACP प्रत्यूमन CID से CID से? ACP प्रत्यूमन? इस वक्त हमारे गर में मैं सर्फ यह देखने आया था कि जस्मीन ठीक है या नहीं? कौन जस्मीन? अरे? वो लड़की जिसे मैंने अभी-अभी आपके कॉनली के गेट पर छोड़ा यहीं पर तो आई है वह? नहीं सर् यहां पर कोई जस्मीन नहीं रहती है देखिए मैं शायद इस जस्मीन की नहीं नहीं शादी हुई है हाथ में लाल रंगी चूड़िया पहनी थी हर्य रंग के कपड़े थी और हाथ में एक काली पर्स भी है उसके हमने आपको बताया ना सर् हम किसी जस्मीन को नहीं जानते हैं सर्, हमरा विश्वास कीजिए इसकर में हम दोनों अकेले ही रहते हैं आपमें कुछ गलत सुना होगा ने, ने, मैंने कोई गलत नहीं सुना है उस लड़की ने यही एड्रेस बताया था जस्मीन जस्मीन आप कुछ छुपा तो नहीं रहें मेरे से कुछ जूट तो नहीं बोल रहें आप नहीं सर् अगर पता चला कि आप जूट बोल रहे थे तो नतिज़ अच्छा नहीं होगा समझे दुबार आओंगा गोरे गाउँ इस के बी कॉलोनी के बी कॉलोनी हाँ अरे वो लड़की जमीन में थोड़ी नहीं घुज गई है वहीं कहीं चुपके बैठी वे मौका मिलते महां से भागेगी ठुंड़ो से हाँ जैस्मिन जैस्मिन नाम है उसका मुझे जल्दी से जल्दी रिपोर्ट रहें ओके फाइन साफ स्पेशल टीम को लगा दिया एक एक घर सार एक घर एक घर एक गली बट जल्दी बता चल जाएगा समझ भेने आता एक छोटी सी भूल की मैने एक छोटी सी भूल उस लगगी के बातों पर भरोसा किया मैं जूट पे जूट बोले जा रही थी और मैं फरुसा किये जा रहा था और फिर गायपी हो गई हो सर अच्छी तरह से मालूम था के बचाने बाला C.I.D. officer है हाँ फिर भी जूट बोल के निकल गई हो हाँ पर निकल गई तो गई कहाँ सर ये भी तो हो सकता है कि उसका नाम जैस्मीन होई ना सियाइडी वालों को बताती है और सबसे आजीब बात तो ये है कि उसे अपने पती का नंबर तक याद दे था सर ये भी हो सकता है किसी गायर कानूनी काम में उन्ही गुंडों के साथ मिली हुई हो किसी बात को लेके अपस में जगड़ा हुआ होगा गुंडे पड़गा इसके पीछे मगर शर उसने आपको केभी कॉल नीमें छोड़ने के लिए क्यो कहा होगा कोई तो वजह उगी ना कोई तो वजए जरूर है टैया उस लड़की का कोई ना कोई कनेक्शन तो ज़रूर है उस केभी कॉलवनी के साथ सOR सर, स्केच आर्टिस्ट आप स्केच बनवाएंगे हाँ क्यों? मैंने बनवा सकता इस बर मैं विटनेस चलो लग जाओ काप दिखिए कल रात मैंने एक जस्मीन नाम की लड़की को आपकी कॉलनी के गेट पर छोड़ा था वो लड़की मेरी आखों के सामने इस कॉलनी के अंदर आई और उसने मुझे ये भी बताया था कि वो मिश्चर और मिस्स कुमार जिस घर में रहते हैं उसी घर में रहती है लेकिन अब मिश्चर और मिस्स कुमार का कहना है कि वो किसी जसमीन नाम की लड़की को जानते ही नहीं. आप लोगों मेंसे कोई तो जानता हो गा जास्मीन को? की तो भी नहीं सुना सर. किसीने तो शुना होगा? जी नहीं सर. ये कैसे हो सतता, वो लड़की मेरी आँखों के सामने कॉनली के अंदर आई थी? देखिए सर, हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि कल रात हमारे गर पे जासमीन नान की कोई लड़की नहीं आई थी सर, आप हमारी बात पर विश्वास क्यों ने करते हैं सर तो फिर ये लड़की गई तो गई कहां ये देखिए ये उस लड़की का स्केच है क्या आप मेंसे किसी ने भी इस लड़की को देखा दोर से देखिए और याद करके बताई कहीं पर तो देखा होगा आप मेंसे किसी ने इस लड़की को या तो कॉलनी के अंदर या पिर कॉलनी के बाहर कहीं आस पास तुम तुम ने इस लड़की को देखा है हाँ, सर, देख्या है. सर, यह मेरे घर के बगलवाले बंगले में ही रहती है। बगलवाली घर में? अञा, सर. और ईसको जाधा बाहर निखलने भी नहीं ये देते हैं. बाहर निखलने नहीं देते हैं? क्यों? पता नहीं, सर. किसके साथ रहती है यह जास्मीन? सर अपनी सास के साथ रहती है यह. कहाँ पर रहती है वो? कौनसा बंगला? वो नीला उपला बंगला. तेंक्यू. है ना बड़ी अजीब बात? इपने सारे लोग इस कॉल्नी में रहते हैं, लेकिन यह जास्मीन को पहचानने वाला सिर्फ एक ही आदमी है. कुछ तो गड़बड जरूर है. जी? जास्मीन आपकी किराएदार है ना? वो अपने सास के साथ यहां रहती है. जी. जास्मीन और उसकी सास कल्पना. दोनों यहीं पर किराएपे रहती थी. रहती थी मतलब? अब नहीं रहती? जी. जी. जास्मीन कल राज से घर ही नहीं लोटी. यहां आई नहीं? जी नहीं. और उनकी सास कल्पना जी? कल्पना तो सुभा ही छे वजे चली गई थी. और जब मैंने उससे पूछा यह बैग लेके कहां जा रही हो, तो कहने लगी कुछ काम है. तीन दिन में वापिस आजाओंगी. अच्छा. यहां. मतलब यह कर्पना रे रफे चक्कर हो गई है. वैसे, जयस्मीन ने किया क्या है? वही तो नहीं पता लगा रहे हैं किस जश्मीन के साथ कुछ हुआ है या फिर इस जश्मीन ने कुछ किया है क्या? बैसे जयस्मीन से आपकी पहचान कैसी? जैसमीन और कलपना को एक एस्टेट एजेंट लेकर आया था और उसी ने एग्रिमेंट बनवाया था इस एस्टेट एजेंट के डीटिल चाहिए हमें जी वैसे ये दोनों साज बहू आपके घर में कौन से कमरे में रहती थी उस अंदर वाले कमरे में क्यों में जाके कबरा चेक करो अच्छी तरह से वो अग्रिमेंट की कौपी भी होगी ना आपके वाद उस पर इन दोनों के फोटोग्राफ भी होंगी जी दर दिखाईए हमें अभी लाती हूँ यह लखेए और कुछ बता सकती है इन दोनों के बारे मैं आप जी कलबना बहुत ही वी चित्र थी वह अपनी बहु जास्मीन को ना तो कही बाहर जाने देती थी और नाहीं किसी से बात करने देती थी और उसका पती भी एक-टुर बार ही आया था उसे मिलने जी, उसके पती का नाम? अमर? श्याय दिया ही बताया था? अच्छा, इस जैस्मीन के पती अमर का आप पुलिया बता सरती हैं? जी. सिर, इस जैस्मीन के पती अमर का स्केच बनवा लेते हैं. सर, हाँ. उन दोनों का कुछ भी सामान अंदर नहीं. अच्छा, कुछ भी सामान नहीं चोड़ा. मुझे तो लगता है इस जैस्मीन को यहां पर बंदी बना के रखा गया था. सर, आपने कहा था ना, कि जैस्मीन ने नई नवेली दुलहन की तरह चूड़ियां पहन रखी थी? तो सर, उसने हाल ही में किसी की मंदिया मेरिज हॉल में शादी कि हो गऑ? तो बस शेयर में yitने भी मन्दिय हैं जितने भी बैंक्वेट हॉल जितने मीं हाल हैं सिब में जाकर के पूछ दाज करो तेखो यह समीन के बारे में क्या पता चलता है? हां.. अलो सिर्, आप भी हाल भुकराने आए हैं? जी नहीं, दो हफ्ते पहले आपके ऐं शादी हुए थी, हम उसके बारे में पूछताश करने हैं दो हफ्ते पहले कि शादी के बारे में पूछताश ? जी C.I.D. नुआ नुआ इस हैं स्केच्छ को ध्यान से देखिं फर बताईए क्या है यह वही लड़की कि जिसकी शादी कि दो हाफते पैले हुई हाँ, सुहान, सुहान वेट्स जैस्मीन सुहान वेट्स जैस्मीन अच्छे, इसकी शादी के बारे में कुछ और बता सकते हैं आप वैसे तो सर, यहां जो भी शादी होती है हम उन सब का एक फोटो रख लेते हैं, अपने रिकोर्ड्स के लिए तब तो इशादी की फोटो भी होगिये आपके पास? हाँ, होनी तो जाहिए, सर. दिखाएए. 29. यह, सुहान. 29. यह है जैस्मीन का पती सुहान? अगर यह आदमी जैस्मीन का पती सुहान है, तो फिर इसकेच में कौन है? जिसके बारे में जैस्मीन के पडोसियों ने बताया था, कि उन्होंने इसे जैस्मीन के घर आते जाते देखा. यह तो मैं भी सुच रहा हूँ. एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट. इस फोटो में वो वाली सास तो है यह नहीं? हाँ, कितनी अजीब बात है ना साचन? अजीब सी बात तो है. एक मिनिट, यह दूसरा स्केच देखिए. इसका नाम कल्पना है. इसे अपने शादी में देखा था क्या? नहीं सर, यह तो शायद नहीं आई था. अचा इस शादी में कोई अजीब बात हुई थी या फिर कोई अजीब घटना घटी थी? हाँ, सर. शादी के बाद एक अजीब घटना तो घटी थी. क्या? शादी के बाद भी कुछ बाराती यही पे चिपके रहे गए. यही चिपके रहे मतलब? मतलब उन्होंने कमरा खाली करने से मना कर दिया अचा, क्यों? वो कहने लगे वो किसी का इंतजार कर रहे है जब वो आयेगा तब वो जाएंगे फिर क्या हो? फिर क्या? वो आया और उन्हें समझा बुजा कर ले गया शायद वो वही आदमी होगा जिसके लिए वो बाराती इंतजार कर रहे था अचा, यह आदमी देखने में कैसा था? उसने टोपी पहनी थी और काला चश्मा था कुछ देर यहां खड़ा रहा और फिर किसी को उसने यहां से फोन किया मतलब इस लैंड लाइन से? जी सर अचा, आपने सुना के फोन पे वो क्या बात कर रहा था? नहीं, सर अचा, इस आदमी ने किस वक्त फोन किया था? यही कोई एक बज रहे थे एक बजे? तब तो फोन रिकॉर्ड से जरूर पता चल जाएगा कि उसने यहां से किसको फोन किया था अभिजेत, यह लर्की जस्मी इसका बहुत बड़ा रैकेट है यह देखो अब इसकी शादी की फोटो यह देखो इसमें जो सास बनकर खड़ी है वो उसकी सास यह नहीं है और फिर इसका पती बनकर यह जो कड़ा है सुआन अगर उसका असली पती है तो फिर वो पती कौन है जो उससे चुप के मिलने जाता था घर-पर यह शादी भी नकली लग रही है सर अगर यह कलपना नाम की आउरत जास्मीन की सास नहीं है तो फिर ये जास्मीन बहु बनकर उसके साथ के बी कॉलनी में रहे क्यो रही थी? क्या दिखाना चाहते थे ये लोगों को? हाँ, के बी कॉलनी, एक बार ये इस्ट्रीट एजेंट आ जाया ना पी? तो पता चलेगा कैसा पुलिस विरिफिकेशन किया था उसने इन लोगों का? सर, यह एक बहुत लंबी चोड़ी प्लैनिंग है, सर. हमारे साथ दोका हुआ है. मतलब फोन नंबर भी नख लिए? हाँ, सर. जास्मीन पती ने जो फोन नंबर लिखाय था, वो भी रख लिये. साथ साथ एड्रेस भी नख लिए, सर. साथ भी नखली, बहु भी नखली, पती भी नखली, फोन नखली और घरका पता भी नखलिए. तो बिर ये सारे छक्ळ में असली है. क्या? असली यह है सर Mr. Birin estate agent तो तुम हो वो estate agent जिसने कलपनाओ जस्मिन को केवी कॉलनी वाला धर दिलवाय था देखें सर नकली पेपर बनवाय थे पुलीस वेरिफिकेशन में नकली था मुझे ने मालम था सर कि यह मामला CID तक पहुंच जाएगा Jasmine का है कौन Jasmine, सर? मैंने पूछा Jasmine का है नहीं मालम, सर CC कलपना का है बैट़ीड़ bought यह, यह कलपना है शर यह कलपना नहीं प्रिया है यह प्रिया है? कलपना नहीं? बतलत, तुम पहले से प्रिया को जानते थे यह बार-बार घर बदलती है और किसी भी घर में जाधा समय तक नहीं रहती और इनको घर कॉन दिलवाता था नहीं सर नकली पेपर से कि अपना मूँ बंद रखना तुमने अपना मूँ बंद रखना तुमने अपना मूँ बंद रखना ये जैस्मिन का क्या चक्कर है सर बै जैस्मिन को नहीं जानता और उसकेर में प्रिया के साथ कॉन राता ये भी नहीं मालूम सर जब उन्हें अपना घर पतलना होता थो तो किराने की दुकान पर मेरे लिए जिप्ठिया थोड दें थी तो दी कहां ही किराने की दुकान सरभा आटन हो स्ब्सक्षाइश है अलो आभडो थैसा इस लाइट्लाइश आ इजनसी अ चान क्षिका आइखी है स्युआ ग stunt शादी को हौल में स्टेड़ी आदमिने वाइट लाइन से फोन-क यद्जनसी फोर्न खाम करो इस किराने की दुकान में जाकर चोंच डालो और वाइट लाइन्स एड एजनसी पर छापा मारो आप प्रिया जी का कोई संदेशा है आज नहीं आज कोई संदेशा नहीं टिकूब ये सी आईडी वाले प्रिया जी के लिफाफों ने तो मुझे फसा दिया मतलब तुम भी फसने वाले हो समझें क्या था लिफाफों में मुझे कुछ ली पता सब इनसे पूछे ने इनको पालूब होगा नहीं सर नहीं सर हां यह लिफाफों की हिरा फेडी कब से कर रहे हो हां मुझे मत फसा यह साब प्रिया जी लिफाफे छोड़ जाती थी और यह स कि आज कल के मोबाइल फोन के जमाने में कभी कोई किसी के लिए चिट्री छोड़ता है क्या और फिर क्यों छोड़ता है कभी नहीं सोचा एक बंद लिफाफा रखने भर के लिए अगर महीने में पचीस हजार रुपए मिले तो तो तुमें 25,000 रुपए मिले और तुमने अ कभी यह नहीं सोचा के लिफाफा खोल के देखो उसमें है क्या सब अब इनसे क्यों नहीं पूछते हैं इनको मालूम होगा मुझे मुझे नहीं मालूम सहाब कुछ इनसे तो हम काफी पूछताच कर चुके हैं अब आप बताईये इपरिया जी रहती कहा है मैंने उनका घर यह दो नहीं देखा है हां उसने बन आगे वाली गली में चलो आप लोग हम लोग सी आइडी से हैं स्याइडी और यहां पर क्यों प्रया जी यहां रहती है तो आप लोग मेरी मम्मी को ढ़ों पर क्यों अश। रियाजी तुम्हारी माँ है? जी. तुम्हारा क्या नाम है? इल्याना. इल्याना क्या यही तुम्हारी माँ है? जी, मम्मी है. और यह कौन है? जानते हो इस. अरे, यह आपके पस कहां से आया? यह तो मेरे मम्मी के मैनेजर है, अमर. तुम्हारी माताजी का मैनेजर? जी. स्थारेयाए सुहान अमर कबसे बन गया? वही तो, अच्छो ये बाकी के डो जिन काँण है? नहीं, इन लोगे को मैं नहीं जानती है. छ λो, नहीं जानती को, लेकिन ये तो जानती होगी ना, कि तुमारी माता जी किराय के घर में रहती है और कुछ-कुछ दिनों में अपना घर भी बदलती रहती है क्या? जया, वो भी नाम बदल बदल कर क्या बखवास कर रहे हैं आप, आपको पता है आप जस घर में खड़े हैं ये बंगला मेरी ममी का है उन्हें किराय के घर पर हने किया जरूरत है और वोभी नाम बदर का है impossible possible या possible ये तो तो तुमारी माता जी बताएंगी क्वा है तुमारी माता जी वो यॉरॉब गई है यॉरॉब गई है अच्छा क्यों किसले है बिसνεस की सिल्ज styles एमे कौनसा बिजन्स? तेक्स्टाइल एक्सपोर्ट का. अच्छा, अच्छा, तो प्रिया जी टेक्स्टाइल एक्सपोर्ट करने लगी है. इलियाने जी आपको यह जानकर दुख होगा कि आपकी मम्मी आपसे छूट बोल रही है. मतलब? मतलब यह कि वो यूरोप नहीं, यहीं, इंडिया में है. मम्मी, इंडिया में ही है? जी हाँ, और पिछले ही हफ्ते इस एस्टेट एजेंट ने आपकी मा को एक फ्लाट दिलवाया था, केभी कॉलोनी में, और वो भी कल्पना के नाम से. कल्पना, मेरी तो कुछ समझ महीं नहीं आ रहा है. मम्मी, महीने, दो महीने में एक आत बार मुझ से मिलने आती थी. खेर कोई बात नहीं, तुम्हारी मा का फोन नंबर दो होगा तुम्हारे पास? अहां है. तो भी लगाव फोन? अभी इसी वक्त? और जब तक वो फोन नहीं उठाती, तुम फोन लगाती रहोगी. स्पिकर फोन भी आउन करना. घंटी तो बच रही है, मगर मम्मी फोन नहीं उठा रही. दुबारा लगा. आप चिस नबर को टाय कर रहे है, वो इस समय स्विच्ट ओफ है. स्विच्ट ओफ? फोन स्विच्ट ओफ आ रहा है. पहले फोन नहीं उठा रही थी, अब फोन स्विच्ट ओफ आ रहा है. इस चक्कर क्या है, इलियाना? मैं इसके बारे में क्या क्या सकती हूँ, मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है सर शायद प्रिया जी को पता चल गया है कि हम उने ढूंड रहे हैं आपर चुपेगी तो चुपेगी कहां ढूंड कर तो हम निकालेंगे इलियाना, तुम्हारी माँ एक बहुत बड़ा चक्कर चला रही है गैर कानूनी चक्कर और इसलिए तुम इस घर से कहीं भी नहीं जाओगी मतलब मेरी घर में आप मुझे बंदी बना के रखोगे वैसा ही समझ लाओ, हमारा एक सीनियर ओफिसर तुम पर कड़ी नजर रखेगा यहां पर राहूल को न है? जी मैं ही राहूल हूँ, फोन पर आपको मुझे से ही बात वी थी, आप C.I.D. से हैं ना? जी यहां, दीस नॉम्बर 2012 को तो पहर के एक से डिड़ बज़े के बीच में रॉयल ग्लांस के लैंड लाइन से आपके इस वाइट लाइन एड़ोटाइजिंग एजन्सी में कॉल आया था और जहां तक हमें पता है वो नमबर आपके कास्टिंग एजन्ट का टेरेक नमबर है जी अच्छा कहीं यो कास्टिंग एजन्ट तो नहीं जिसने उस दिन काली टोपी और चश्मा लगाया हुआ था आपने सही काहा सर यह रहा वो आदमी अच्छा तो तुम हो अब जड़ो अच्छा मैं तो खाली कॉडिनेटर हूँ सर शादी ब्या में आटिस्टों मॉडल सप्लाई करता हूं सर बस देखो बबी बाबु सब को सही सी बताता हूं कि बात क्या मैं सब अल करूंगा ना कि तुम्हारी सारी सप्लाई पन जाएगे ंटिर ना कि benefit इतना पूचने का तो मुझे एंभ टाने हूं सवे इन प्रयाजी घुण आ सब दाए नहीं है तुम्हें कैसे बता? सर वो सर.. प्रिया जी कहा मिलेंगी? वो नहीं मालूम सर नहीं मालूम, नहीं मालूम अचा जैस्मिन के शादी में सुहान के जो माबाप बने थे वो कहा मिलेंगे? सर प्रिया का फोन इसी अगर से ट्रेस हुआ इस तरह दरवाजा तोड़कर अंदर आने का मतलब? आप लो कोने हैं साफ? चुप चाप एक तरफ खड़े हो जाए साफ, हमने तो सिब दौकर आज्मी हैं साफ आप लोग.. चुप! कहा ना चुप चाप एक तरफ खड़े हो जाए घल्दी हरो अच्की तरफ से तलाशी. ब्रिया कोई साफ वाकई हमें कुछ नहीं मावलूम से हम लोग तो दस वजे आते हैं और शाम को साथ वजे चले जाते हैं साफ सर्थ यह देखे कंप इस क्यामिरा सर्थ हाँ से देखें तलवारे क्यों तुम्हें तीन लोग थे जो जस्मिन को मारना चाहते थे मेरी आखों के सामने है ना नहीं साथ साथ और यह मुझे भी मारने की कोशिश कर रहें मैंने, ऐसा कुछ नहीं साथ गिरफदार करो हीनै साथ आप अपने क्यों बसा रहे साथ आप अपने इस तरह भजा नहीं सकते हैं हमने कुछ ही किया तुम लोग ऐसे नहीं मारो है अपने अपनी गंदे दो मैं, गंद निचे करो, बागने की सोचो भी मत चुप जाप वही ख़रे रहो, आगे मत दोरो रुख जाओ तुम लगी को सुरोल हो, डाम लगाता हूँ रुख जाओ रुख जाओ रुख जाओ युख जाओ तुम चीको उल्डुख तरी नी मत नीस जो ढ emailed पॉस्यारी नहीं! विरेट! चल गरेट! छोड़ो से! पॉस्यारी करना मैट! चल बेट गरेट! यहाँ दबेट! इक्स्कूज मी! एक्टि मिट्ट! अरे! अप यहाँ कैसे आगए!? देखे प्लीज आप आप नी राश्मत कीजिए! मैं तंग आगया हूँ, प्लीज हमारी मदद कीजिए आप आप तो हमारे गले पड़ रहे हैं देखिया, हमें पता चला है कि आप प्रिया जी को जानते हैं जो सब की शादिया करवा देती है प्रिया जी? आप जानते हैं ना? जी हाँ अरे तो प्लीज हमें मिलवा दीचे हमारा चचेरा भाई कब से कुवारा बैठा है उसका भाग ये खुल जाएगा लेकिन आप है कौन? C.I.D. C.I.D.? आप लोग दूसरों की शादियां करवाते रहें और हमारा ये भाई कुवारा बैठा रहे ये तो बड़े अन्याए की बात है लेकिन सार हम तो बस हम लोग तो बस नकली माबाप बनते हैं शादियों में नकली माबाप और नकली शादी नहीं सार शादियां जूटी नहीं होती है क्या? गब जातियां जूटी नहीं होती है दरशल शादि तो असली होती है मापइं लगे नकली होती है हम तो बस सिर्फ वीधी के लिए वहां पर बैटच जाता हैं Sir यह बात है लेकिन नकली मापब बनके शादिया करवाना जूर्म है मालू भर मालूम है और तुम लोग जैस्मिन के घर भी गए थे, सुहान के नकली माबाप बनके? जी गए थे, वो लड़की के माबाप को मिलने के लिए गए थे सर। ढाहरा फोटो दिखा नगा – इस फोटो में यही दूनों जैस्मिन के असली माबाप है ना? हाँ सर यह यह असली माबाप है कहा रहते यह लो वसाई में अर वो दूला का है तुम्हारा नकली बेटा सुहान सर यकिन मानिए हमें कुछ नहीं मालूम उसके बारे में कुछ नहीं मालूम हर बात में मालूम नहीं यह तुम आलूम होगा कि वसाही में जैस्मिन के माबब आप कहा रहते हैं? एलिया मैम, आदे घंटे में अपने वैक्स पैक कीजिए. आपको लंड़न की फ्लाइट पकड़नी है. और हाँ, प्रिया मैम के ओर्डर से, आपने से कोई सवाल नहीं बूझेंगी. आपने बैक्स पैक कीजिए. सुना नहीं आपने, आपने बैक्स पैक कीजिए. तुम्ही आद नहीं आना जीए था. क्यों? क्या हुआ? यह सब छोड़ो और यह बताओ के जैस्मिन कहा है. जैस्मिन? कौन जैस्मिन? जैस्मिन को नहीं जानते. बताते हो या फिर गोली करूँ सर के आरबार? खुलाबा में छोड़ा था. खुलाबा में कहा पे? बीरा चौक में. बीरा चौक में. Sir, अमर हमारे हाथ लग गया है Sir. उसने अभी अभी बताया के उसने जैस्मिन को गुलाबा के बीरा चौक में छोड़ा है. तुम कुछ बॉल करने रो बेटा? जैस्मिन ठीक तो है ना? कहा है वो? जैस्मिन के माता पिता को, हा? आप लोग? आप लोग C.I.D. से. हम भी बता दो कहा है वो? हम सब साथ चले चलते हैं जैस्मिन से मिलने के लिए. कैसी वाती करें आप लोग? मुझे कैसे बता होगा कि जैस्मिन कहा है? योट! हमें सब कुछ पता चल चुका है सब्जेए? ये सब क्या हो रहा है? सीधी तरह से बता दो कहा है जैस्मिन? क्या क्या तुमने मेरी मेटी के ताथ? पोलो! कहां चुपए होते? पोलो! पोलो! रुक जाओ! रुक जाओ! रुक जाओ, सुहान! तुहान रुक जाओ! देखो अपने आपको हमारे हवाले कर दो! हमारे हवाले कर दो! देखो तुम भाग नहीं सकते! रुक जाओ, हैसे बेट! तुहान को छोड़ दो! वरना तुम्हारा ये ओफिसर हमेशा हमेशा के लिए ये दुनिया छोड़ देगा! और इसकी मौत के जिम्हादर शिफ्त तुम होगे! यॉप! अगर विनित का एक बाल भी बाका हुआ ना तो तुम मेंसे कोई भी जिन्दा नहीं जागा यहाँ पे! अब तुम्हारे धमकियोज़ डरने अवाले नहीं है सिपी! अगर विनित चाहिए तो स्वायम को हमारे हवाले कर दो! तुम्हारी किसी के साथ सौधा नहीं करते ही बल्कि फैसला सुनाती है ठोड़ दे विनित को ठोड़ा इसे स्वान! वे! स्वान स्वान तुम्हार वे! बिरीकशा कोम्हारा तुम्हार स्वान आंके खुणी रखो प्राइ। स्वान स्वान अगली रखो जश्मिन को का रक्ख Southern जश्मिन वाइन कौॉटन मिल? वाइनcip वाइनकॉटन इस डग्यां लेकिन सर when something? श्यहर में तो इतने सारेenschaft mens है अमित ने बताया था किont company उसने खुलाबां में छोड़ा कुलाबा में एक मिल है स्ध except the keys अभिजुड को बताओ मैं वाँ चलता हूँ, अबिजुत को बताओ, अबिजुत को इन्फार्म करो सर्थ इस इलागे में तो यहीं है कि मेले, लगता है यह मेले बंद है और अगर यह मेले बंद है तो पर जसनीन को भी यहीं पर रखाऊगा अबिजुत को बताओ, तुरो रायम किसकी हो सकती है, चलकर देखना पुड़ेगा अबिजुत को बताता हूँ अबिजुत को बताता हूँ, मेरा अबिजुत को बताओं कैसे अदर या कि देखना पड़ेगा अंदर जाकि देखना पड़ेगा एक बार ये घुन्डे हाथ में आ जाए तो प्रिया का भी पता चल जाएगे एक पैसे विप आपको फोन कर देता हूं राका और श्मिर से चला है एक भी साफ उस सब्सें चलाए उससा प्रशीन उसा हिसी अचिशे हाई तुम्हां मंगैर्वाट कुछ यायर कुछ तव दिखाएगे दिरह मुलकों, पागल पिश्टाइब, कैसे खाली चला रहा है, चेकर सा आज़ा… मुझे भी चेकर आज़ा, कहीं कहीं, वो प्रिया मैंडव, वाह पी तो आपने शिकार यह तो मर चुका है? यह भी मर चुका है? यह भी मर चुका है? बेप, इन्हों अच्छाना कि इतनी जल्दी कैसे मर गए? यह, एक्सिदेन्स उतना पड़ा देख्वनेड़ा? अबजी, इन्हों? कोन? अबजी? अबजी, इन्हों अबजी, इन्हों को जहर से मारा गया, पर यह सब किया किसने होगा, और क्यों? कि उसा मालूम था, अगर यह तीनों पकड़ेगा है, तो CID उन्हों तक पहुंच जाएगी. अगर CID के हर चाल्स के बारे में उसा पता कैसे चल रहा है? है कौन ही आदमी? इससे पिस आपकी गाड़ी? सर कहा है? उमका फोन अभी भी लगने रहा है, सर वे किसी पुसीबत में है? सर, हमने आपको आपको बहुत दूड़ा सर वहाँ पे, बगर आपको ही मिले ही नहीं? सर, हमें लगा कि तुम्हें लगा कि मैं भी ब्लास्ट में मर गया है? हाँ सर, इतना बड़ा ब्लास्ट है सर, लाशे ही लाशे पड़ीती हर तरफ सर, सब जगा धुआ और राग थी, लाशे पैचा में नहीं आ रही थी सर सर, हमने एक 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 लाश को पलट-पुलट के दिखा कि कहीं सर, अगर आपको कुछ हो जाता तो, हम कही कहने रहते सर आपके बिना हम लोग जी नहीं सकते सर सर, हमारी भी जिंदगी बेकार हो जाती है मैं तो वही पर था, बस छोड़ा सा दूर था इसलिए तो बच गया मैं हमें तो यह भी लगा था कि आप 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 ब्लास्ट में गायल हो गयें और उन गुंडे लोगों ने आपको किड्नैप कर लिया है अभी जीत, इतने लोग उमरे उनके साथ कोई गुंडे भीत होते हैं ब्योची के हैलत में मैं जैसे उनके तरफ बढ़ाओ झाल चित्रोले साथ, आप यहाँ? CID की हिज़त मिट्टी में मिल जाए और DCP चित्रोले पतंग उडाता रहे एके साथ, प्लीज, आप जब भी प्यूरो में आते हैं, कुछ ना कुछ आग लगा के निकल जाते है CID की हिज़त के लिए हम लोग उने अपनी जान की बाजी लगा दिये साथ जान की बाजी, अपनी जान बचा लो दूसरों के गई भाड में? दिखे सरी, बहुत गलत बात है तोम तीनो वहीं पे थे, जहां पे ब्लास्ट हुआ ठे ना? हाँ, ठे वहाँ पे जितने भी लोग थे, उन में से बारा की लाशे मिली है पर बाकी तीन की हालत ऐसी है, कि अब मरे और तम मरे बदमाश तो सारे मर गए, मगर यह C.I.D. officers कैसे बच गए? आप क्या चाहते हैं, हमारी विलाश हमाँ पड़ी होती? मैंने पूछा विलाश में वो लोग तो मर गए, वगर तुम लोग जिन्दा कैसे बच गए? मतलब हमारी मौत होती तो आपके दिल को ठंड़क पहुंचती, हाँ? जान की बाजी लगाई थी ना तुमने? हाँ, लगाई थी. मगर हमारे वहां पॉस्त ही ब्लास हो गया था. ब्लास तो हुआ, मगर ब्लास में, असल में क्या हुआ, वो देखो. वहां पे एक CCTV क्यामेरा लगावा था, बहुत तूर. उन्हां तो आप लोग को मालम था, ना उन्हें. मदमाशुकी मौत कैसे हुई? और ACP साप कैसे बचे? वो देखो. अजां था. शर्म से निगाय जुग गई ना? सिर उठाके चलने के काबिल ने रहे तुम लोग. एके कोना ठुन लो, और सिर चुपा दो उसके अंदर. कल से नकाप एन के घूमना किसी को पता नहीं चलना चाहिए कि तुम लोग C.I.D.A. ओफिसर्स हो सर, क्या है तुम नहीं समझोगे अभीजीत, तुम नहीं समझोगे तो समझाओ ना, तुम्हारे आद पर गन थी और बदमाश जास्मिन को गोली मारने वाले थी तो इसको बचाने के बजाए, वाह से निकल लिए तो क्या पंदरा भी इस लोगों को गोली मारता मैं हाँ कम से कम इसर्सत तो बच जाती लड़की को गोली मार दी उन्होंने और A.C.P. प्रदुमन वाह से भाग निगला ये गलत है सर इस भी सब पर इल्जाम लगाने से पहले दो बार सोच लीजिए सर पच्छीस बार मैंने इस वीडियो को चला के देखा है और जितने बार देखता हूं यही दिखाई देता है कि जब बहादुरी दिखाने का वक्त आया तो A.C.P. प्रदुमन वाह से ऐसा भागा जैसे कुट्था दुम दबा के भागता है चित्रोलें सिर्फ एक ही जवाब चाहिए बस जो भागा केस अभी तक पूरा नहीं हुआ है सर यंद्या, अगर सबको पता चल गया तो बॉत से लोग मारे जाएंगे बढ़ी साजेशे तो बता थे क्यों नियों हम सब CS अबीसर्स है हमसे कैसा परदा परदा है还वे को नहीं बताया सकता हमें है नहीं थ इस वीडियो से पता चल गया है कि तुम्हारी बहादुरी स्रफ इन आफिसर्स की वज़े से है जैसे तुम अकेले पड़े निकल फागे तुम्हें सी आइडी छोडनी पड़ेगे रेजिगनेशन देना ही पड़ेगा I want your resignation Sir Sir यप क्या कह रहे है 24 खंटे बस 24 खंटे देता हूँ डिसाइड कर लो अपने आप चाना है इज़त से या जूते खाके चित्रोले चित्रोले झाल बस्काना है झाल एक पैसे निए घ्डर सब्सक्राइजद सब्सक्राइज करे डिदू झाल झाल झाल